नमस्कार दोस्तों, मैं गजेंद्र आपका आपके अपने YouTube channel KGM कक्षा पर हार्दिक स्वागत करता हूँ, हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। माफ़ी चाहता हूँ, पिछले 15 से 20 दिनों में कोई भी वीडियो लेक्चर शूट नहीं कर पाया था। वजह थी Covid पॉजिटिव होना। जी हाँ दोस्तों, मैं 26 अप्रैल को Corona positive हो गया था, जिसकी वजह से मैं इतने दिनों तक लेक्चर शूट नहीं कर पाया। उसके बाद में मैंने घर पे ही सेटअप लगवा लिया है अपना। ओके, अब आज मैं इस लेक्चर में आपसे बात ये करना चाहता हूँ, आपने थंबनेल में देख भी लिया होगा, हालांकि मैं बात ये करना चाह रहा हूँ आपसे कि मैंने आठ दिन में आठ दिन में Corona से रिकवरी कैसे की। जैसे कि मैंने मंडे को टेस्ट करवाया, वो पॉजिटिव आया, और अगले मंडे को जाके टेस्ट करवाया, वो नेगेटिव आ गई थी मेरी। कैसे मैंने रिकवर किया Corona, ये कॉमन चीज़ देखिए दोस्तों। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि इसके जो सामान्य लक्षण होते हैं और जो मैंने अनुभव किया है वो साझा करने जा रहा हूँ मैं। तो देखो दोस्तों, Covid मैंने मतलब अपनी वहाँ ड्यूटी से आके मैं दो शादी अटेंड की थी। दूसरी शादी थी तेईस अप्रैल को। तो तेईस अप्रैल को मैंने क्या किया, शादी में गया और वहाँ पर बिल्कुल ठंडा रायता पिया, दूल्हे के साथ खाना खाया और ठंडा रायता पिया। बहुत मतलब थोड़ा ज़्यादा ही पी लिया था उस दिन, मतलब लस्सी आती है वो पी मैंने। उसके बाद में शाम तक बिल्कुल स्वस्थ था और शादी में से आया साढ़े आठ बजे के आसपास, बिल्कुल सो गया। सुबह उठा, सुबह उठते तीन चार बजे के आसपास मेरे सर दर्द होने लग गया। फिर मैं पाँच बजे उठ के बाहर गया अपने घर से और वहाँ पर थोड़ा बहुत काम करवाया। काम करवाने के बाद में मेरे को सर दर्द ज़्यादा होने लगे तो मैं वापस आकर के रेस्ट करने लग गया। फिर मेरे को महसूस होने लगी मेरे को बुखार आ रहा है, मेरे हाथ पैरों में दर्द था, हाथ पैरों से सतप्राण निकल चुके थे। फिर धीरे धीरे जैसे दिन निकलता जा रहा था मेरी आंखों में जलन हो रही थी, सर दर्द हो रहा था, पैरों में बिल्कुल दर्द हो रहा था, पैर तो जैसे टूट ही गए हो मानो, खांसी नहीं थी दोस्तों। ऐसे लक्षण मेरे को आ रहे थे। मेरे को क्या क्या लक्षण थे? मेरा सर दर्द था, हाथ पैरों में दर्द था, हाथ पैरों से तो उठा ही नहीं जा रहा था, पैरों से तो बुखार था और आंखों में जलन थी। ये Corona के लक्षण थे मेरे को। शाम को जाकर के मैंने किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में तीन इंजेक्शन लगवाए और एक ड्रिप लगवाई, तब जाके मेरे को हिम्मत आई। लेकिन वो ड्रिप और इंजेक्शन के बदौलत मेरे में जान तो आ रही थी शरीर में, लेकिन मेरा रोग मिटा नहीं था। तीन दिन हो गए, छब्बीस अप्रैल आ गया, लेकिन अभी तक मेरे बॉडी में वो मूवमेंट नहीं थी जो पहले थी, मतलब बिल्कुल अच्छे से ठीक नहीं हो पा रहा था मैं। छब्बीस अप्रैल को मैं, मंडे का दिन था, हमारे गांव में टेस्टिंग होती है छब्बीस अप्रैल यानी मंडे की मंडे, मैं जाके R T P C R करवाई और दूसरे दिन सत्ताईस अप्रैल को मेरी रिपोर्ट पॉजिटिव आती है दोस्तों। तीन दिन तक दवाई ले ली थी मैंने, यहीं से मेरा ट्रीटमेंट स्टार्ट हो रहा है। जैसे ही मुझे बुखार आया उसी दिन मैं हॉस्पिटल में जाकर के मैंने इंजेक्शन लगवाए, मैंने ड्रॉप लग, ड्रिप चढ़वाई। उसके बाद में मैंने टेबलेट्स लिए, जो भी डॉक्टर ने अच्छे टेबलेट्स दिए वो लिए तीन दिन तक। कंप्लीट रिलीफ नहीं मिलने पर मैं पहले दवाई लेके आया, Corona की दवाई ले आया था मैं, उसके बाद में जांच करवाने गया।
और Corona की रिपोर्ट आने से पहले मैंने अपना ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दिया था, अपनी दवाई स्टार्ट कर दी थी। ये एजिथ्रोमाइसिन है, ये पैरासीटामोल है, जिंक सल्फेट है और बी कॉम्प्लेक्स है, ये टेबलेट्स मैंने स्टार्ट कर दी थी। उसके बाद जब दूसरे दिन रिपोर्ट पॉजिटिव आती है तो सबसे पहले मैंने अपने आप को आइसोलेट किया और एक डाइट प्लान बनाई कि मेरे को क्या क्या खाना है। क्योंकि दोस्तों एक बात याद रखना ज़िंदगी में, कभी भी कोई भी रोगाणु से आपका शरीर लड़ता है, सिर्फ दवाइयाँ या मेडिसिन है वो आपके बॉडी से सिर्फ जो पैथोजन है, जो रोगाणु है, उसको मार सकती है। आपकी जो वीकनेस है, आपके शरीर की जो कमजोरी है, उसको वापस कोई भी दवाई नहीं ला सकती है। आपके शरीर में जो रोगाणु है, दवाइयाँ सिर्फ उस रोगाणु को मार सकती है, आपके शरीर की कमजोरी को नहीं मार सकती है। तो कमजोरी को मारने के लिए आपको एक अच्छा डाइट प्लान लेना ही पड़ेगा। अपनी इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए आपको एक अच्छा डाइट प्लान लेना ही पड़ेगा, कोई उपाय नहीं है दोस्तों। मैंने एक कॉपी ली और कॉपी में डाइट प्लान लिखा कि मेरी दिनचर्या लिख ली पूरी कि क्या क्या करना है। सुबह उठा दूसरे दिन से, बिल्कुल आइसोलेट हो गया, सबको बाहर निकाल दिया अपने कमरे से और बिल्कुल अप-, अकेला रहने लग गया। सुबह उठते ही मैं नींबू चाय पीता, उसके बाद में कुछ देर बाद में मैं कुछ फ्रूट्स खा लेता जैसे कि पपीता वगैरह। उसके बाद में कुछ सलाद वगैरह खा लेता जैसे ककड़ी है, खीरे हैं, ये अपने घर में उगा रखे हैं, हैं वो सब खा लेता था। उसके बाद में मैं खाना खाता था, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था खाना, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था। ऐसे लगता था जैसे भैंस का बाट खा रहे हो, भैंस का बाट खा रहे हो ऐसा लगता था। भैंस का जो आता है ना पशुओं को खिलाने वाला, ऐसा लगता था, बिल्कुल बिल्कुल भी टेस्ट नहीं आता था। मतलब ऐसे ज़बरदस्ती खाते थे लेकिन खाना पड़ता था। छाछ दही को अवॉइड करना है, कॉफ़ी और चाय को भी अवॉइड करना है। कॉफ़ी चाय की जगह नींबू चाय पीजिए और छाछ दही की जगह आप दूध पीजिए। अब नींबू चाय में क्या करता था, नींबू चाय में जैसे आधा चम्मच चाय पत्ती डाली, उसमें पानी में उबाल करके उसमें अदरक डालता था थोड़ी और गुड़ डालता था थोड़ा गुड़, और गुड़ डाल करके उसको उबाल लेता था। उसके बाद में एक गिलास में थोड़े एक आधा चम्मच, यानी बिल्कुल आधे से एक चौथाई चम्मच नमक डाल करके और उसको छान लेता था। छानने के बाद में उसे नींबू आता है, नींबू को निचोड़ लेता था, निचोड़ लेता था और उसके बाद में उस गरम गरम चाय को, काली चाय या नींबू चाय जिसको बोलते हैं, वो पिया करता था। उससे क्या होता था, गला साफ होता था। उससे भी पहले मैं सुबह उठते ही क्या किया करता था, गर्म पानी करता था और उसमें नमक डाल करके, नमक काफ़ी ज़्यादा नमक डाल करके बिल्कुल खारा पानी बना के, गर्म पानी बना के गरारे किया करता था ताकि गला साफ हो जाए। उसके बाद मैं खाना खाता था। खाना खाने के बाद मैं अपनी टेबलेट्स लेता था और बिल्कुल आराम करता था। उसके बाद में जब शाम को उठता, क्यों टेबलेट्स काफ़ी एम जी की होती है। और एक चीज़ और बताऊं, Corona का किट जब मेरे पास में पहुंचा था तब मैं दो कोर्स ले चुका था टेबलेट्स के, दो डॉक्टरों की दवाइयाँ ले चुका था, इसलिए मैं 8 दिन में रिकवर हो पाया हूँ दोस्तों।
फिर मैंने एक टेबलेट और मंगाई, जब कोविड की रिपोर्ट आ गई तो मैंने टेबलेट्स मंगाई, azithromycin, vitamin B complex, vitamin C जो लिमसी आती है, एस्कॉर्बिक एसिड, और जिंक सल्फेट, और एक खांसी की दवाई मंगाई, और एक आइवरमेक्टिन वाली जो टेबलेट आती है वो मंगाई। ये सब लेकर के मैं स्टार्ट हो गया, बिल्कुल टेबलेट टाइम टू टाइम लेना, दवाएं लेना, और बिल्कुल शाम को घूमने जाता था, क्योंकि दिन में तो बहुत बुरा बर्ताव करते थे लोग, हैं, बिल्कुल भी टच नहीं होना ये सब। दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ Corona कैसे फैलता है। Corona छूने से नहीं फैलता है, ये तो हमने अपनी सुरक्षा की दृष्टि से ये भ्रांति बना दी कि छूना ही नहीं है बिल्कुल भी। आपको एक सही नॉलेज होना चाहिए। अपने शरीर में से, अपने गले में से कोई भी ड्रॉपलेट निकलती है, वो चाहे खांसते वक्त हो, चाहे थूकते वक्त हो, चाहे छींकते वक्त हो, वो ड्रॉपलेट्स किसी भी तरीके से अगर किसी दूसरे पर्सन के मुंह तक या नाक तक चली जाती है, तब जाके कोविड वायरस का संक्रमण फैलता है। अब ये कोई बड़ी बात नहीं है, जैसे कि हमारी एक तो आदत होती है, छींकते हैं तब हम ऐसे हाथ को ऐसे लेके छींकते हैं और फिर उसी हाथ को बिना धोए हम किसी के हाथ के साथ मिलाते हैं, कोई दोस्त आता है उससे हाथ मिलाते हैं, वो वायरस जो यहाँ से छींकने के दौरान इसमें आया था वो अब इस हाथ से इस हाथ में चला जा चुका है, और फिर वो जो सामने वाला था वो अपने मुंह को ऐसे मसलता है, ऐसे करता है और अपने वायरस को है वो अंदर ले लेता है। या हो सकता है कि आप खांसते वक्त, छींकते वक्त दीवार की या जो ये होता है किवाड़, इन दरवाजे की नोक पर छींकते हो और उस नोक को कोई दूसरा आके टच कर रहा हो, उसको खोल रहा हो, तो उसका वो वायरस नोक पर से उसके हाथ में जाएगा और वो फिर से अपने हाथ को ऐसे करेगा, तो उससे वो वायरस उसके शरीर में चला जा सकता है। तो ये सबसे बड़ी भ्रांति है कि हमारी आदत होती है खांसते वक्त, छींकते वक्त या खांसी करते हैं तब हम क्या करते हैं, मास्क को हटा लेते हैं। सबसे बड़ी गलती करते हैं। अगर आपको छींकना तो कपड़ा लेके छींकिए। अगर आप बीमार हो, छींक रहे हो, खांस रहे हो, कपड़ा मतलब कपड़ा से ढक के छींकिए। और एनी टाइम, एनी टाइम का मतलब ये नहीं जब भी आप बाहर निकलो तब वो आपको मास्क लगा के रहना, अंदर बैठे बैठे मास्क नहीं लगाना है, उससे भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। और शाम सुबह शाम घूमने जाइए, बिल्कुल अपने शरीर को बिल्कुल निर्गड़ मत कीजिए। ओके, इस तरीके से मैं बिल्कुल यही डाइट प्लान लेता रहा। और सबसे बड़ी चीज़ होती है कॉन्फिडेंस। दोस्तों किसी भी बीमारी को मिटाने के लिए सबसे बड़ी दवा होती है कॉन्फिडेंस। 50% काम मेरी दवाइयाँ कर रही थी और 50% काम मेरा कॉन्फिडेंस कर रहा था। मुझे कॉन्फिडेंस था कि जो दवाई डॉक्टर दे रहा है वो दवाई मेरे रोग की जांच करने के बाद में दे रहा है, वो, वो मेरे रोगाणु को किल ज़रूर करेगी। मुझे उस डॉक्टर पे विश्वास था, उन दवाइयों पर भरोसा था कि मैं ये दवाई ले रहा हूँ टाइम टू टाइम और मैं ठीक होऊंगा। ये कॉन्फिडेंस होना चाहिए दोस्तों। इस कॉन्फिडेंस के आगे कोई भी रोगाणु टिक नहीं सकता है, आधा तो उसकी मौत वहीं पे हो जाती है।
तो दोस्तों, मेरा आपसे हाथ जोड़कर विनती है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। इस तरीके से जैसे कि फिर मैं शाम को, शाम होते होते खाना खाता था, शाम को कुछ भी खा लेता था बीच में भी, और उसके बाद में शाम को खाना खाने के बाद में काढ़ा पीता था। काढ़ा जैसे नीम गिलोय ली, नीम गिलोय और अदरक और चाय पत्ती, गुड़ और ये अदरक ही डालता था। ज़्यादा से गर्मी का मौसम में ज़्यादा गर्मी हो जाती है, पेट ख़राब हो जाता है अपना, तो ज़्यादा चीज़ें नहीं डालनी। तीन दिन काढ़ा लो, रोज़ काढ़ा लेने से भी आपका पेट खराब हो सकता है। रोज़ काढ़े नहीं लेने हैं, आपकी जैसी हेल्थ सही होती काढ़ा लेना बंद करो, ओके। इस तरीके से आप लगातार अपने शरीर की केयर करो और किसी के टच नहीं होना। टच का मतलब ये नहीं भाई टच होने से अगर Corona हो जाता तो आप तक अब तक पूरी सृष्टि में मिट जाती, लेकिन अपने को अपने ड्रॉपलेट्स पर ध्यान देना है। जो रोगी है वो भी अपना ध्यान दे और जो रोगी नहीं है वो भी ध्यान दे कि बाहर निकले हम तो मास्क लगा के निकले। औरतों की आदतें होती है, जो घर में औरतें होती है वो मार्केट जाती है तो क्या करती है, घर से हम उनको कहते हैं कि मास्क लगा के चलना है, वो मास्क लगा के चलती है, बिल्कुल दुपट्टे से मुंह बांध के चलती है, लेकिन रास्ते में जाती है चलती है, दुकान पर जाने के बाद में उस दुपट्टे को खोल लेती है, मास्क को हटा लेती है। अरे भाई जहाँ ज़रूरत थी मास्क लगाने की वहाँ तो आपने हटा लिया, जहाँ रास्ते में ज़रूरत नहीं थी, कोई हवा में तो उड़ के आएगा नहीं वायरस, जहाँ ज़रूरत थी वहाँ लगाया नहीं। तो दोस्तों ध्यान रखो इसी चीज़ों का, बिल्कुल आप अगर जागरूक रहोगे तो आपको Corona एंटर नहीं कर पाएगा, किसी भी हालत में नहीं कर पाएगा। और जैसे भी बाहर जाते हो कहीं भी तो सैनिटाइज करो और मास्क लगा के रहो। वैसे तो घर में रहो, लॉकडाउन लग रहा है, और घर में रहने के बाद में भी अगर आप घर से बाहर निकलना आपको इम्पोर्टेंट लगता है तो आप मास्क लगा के निकलिए और सैनिटाइज़र साथ रखिए। नमस्कार दोस्तों, वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा। धन्यवाद, आपने मेरा वीडियो इतना लंबा देखा, उसके लिए बहुत बहुत आपका शुक्रिया। मैंने जो अपना शेयर किया, एक चीज़ और मैं आपको बताने वाला हूँ कि मैंने ये भी महसूस की है कि वायरस हमारे शरीर में होता है, लेकिन तब तक एक्टिवेट नहीं होता है जब तक कि हम कोई ठंडी चीज़ ना खाए, फ्रिज की चीज़ ना खाए। तो फ्रिज में दोस्तों वही चीज़ रखो जिसको आप गर्म करने वाले हो, जैसे कि सब्जी हो गई, दूध वगैरह, ये सब। आप फ्रिज में से डायरेक्ट ठंडी चीज़ निकाल के मत खाओ कुछ दिन, कुछ नहीं पड़ा है, अरे जिंदा रहे तो अगले साल खा लेंगे फ्रिज की चीज़ें, जिंदा रहे तो अगले साल शादियों में चले जाएंगे, कुछ नहीं पड़ा है इन सब में। जान है तो जहान है दोस्तों। और हाँ, जो भी Covid रिकवरी कर चुके हैं मेरे दोस्त, उन सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। और मैं चाहता हूं कि वो प्लाज्मा थेरेपी में आगे आए। जो भी रिकवर हो चुके Corona पेशेंट, वो ज़रूरतमंद लोगों को अपनी प्लाज्मा डोनेट करके उनकी भी जान बचाने का प्रयास कीजिए। प्लाज्मा थेरेपी क्या होती है ये हम कल अगला जो वीडियो लेक्चर बनाएंगे वो इसी टॉपिक पे बनाऊंगा मैं कि प्लाज्मा थेरेपी क्या होती है, कौन दे सकता है, कौन ले सकता है, ये सब बातें हम करेंगे।
तो आपसे हाथ जोड़कर मेरी विनती है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाइए ताकि ये कोरोना पेशेंट्स तक पहुंच सके। ये रेसिपी, ये जो अच्छा लगे आपको तो आप इसको शेयर करना।